नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं biography of Raja Ram Mohan Roy. Raja Ram Mohan Roy जिनको इंडियन रिफॉर्मिस्ट यानी फादर कहा जाता है इंडियन रिफॉर्मिस्ट का, लिबरलिज्म यानी बहुत बड़े तरीके से इन्होंने समाज सुधारक के तौर पे काम किया। एक तरीके से रेबल रहे हैं ये, अपने पिता का विरोध किया, ब्राह्मण समाज में ये पैदा हुए और ये कभी भी ये कहते ही नहीं थे कि कोई उच्च जाति कोई निम्न जाति ऐसी है ही नहीं, उनके कट्टर विरोधी थे और एक ही ईश्वर में विश्वास करने वाले। उन्होंने उस वक्त आवाज उठाई जहां पर काफी सारे लोगों को बोलने तक नहीं दिया जाता था, अगर कोई बोलता था तो उसको दबा दिया जाता था। वहां पर इन्होंने महिलाओं के लिए, खासकर महिलाओं के लिए इन्होंने बहुत ज्यादा आवाज उठाई, बहुत ज्यादा रिफॉर्म ये लेकर आए। तो इनकी जीवनी को हम इसमें पढ़ने वाले हैं। पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए अभी हाल ही में क्या है, जो Ministry of Culture है उन्होंने राजा राम मोहन राय की 250वीं बर्थ एनिवर्सरी पर यहाँ पर वर्ष भर चलने वाले एक उत्सव के उद्घाटन समारोह का आयोजन किया है। यानी एक साल ये आयोजन मतलब कि ये उत्सव जो है वो चलने वाला है अगली 22 मई 2023 तक, 22 मई 2023 तक ये उत्सव चलने वाला है। ये 250वीं बर्थ एनिवर्सरी थी, इसके ऊपर ministry of culture ministry of culture ने इसका उद्घाटन किया है। अब बात कर लेते हैं इसी जो ये समारोह चलने वाला है इसके बारे में। देखिए ये उद्घाटन जो है वो कलकत्ता में Raja Ram Mohan Roy library foundation, Salt Lake और साइंस सिटी ऑडिटोरियम में आयोजित किया गया। एक यह जो है वो एक साल तक उत्सव है, एक साल तक चलाया जाएगा। अगले वर्ष 22 मई 2023 तक ये मनाया जाने वाला है। और इस वर्ष राजा राम मोहन राय की 250वीं जयंती और राजा राम मोहन राय लाइब्रेरी फाउंडेशन की 50वीं स्थापना दिवस भी था। अब बात करें संस्कृति मंत्रालय ने राजा राम मोहन राय लाइब्रेरी फाउंडेशन में राजा राम मोहन राय की एक बहुत प्रतिष्ठित प्रतिमा का भी इन्होंने इनॉग्रेशन किया है। अब बात कर लेते हैं राजा राम मोहन राय के जीवन के बारे में। देखिए राजा राम मोहन राय को आधुनिक भारत के पुनर्जागरण के पुनर्जागरण के जनक और एक अथक समाज सुधारक थे, जिन्होंने भारत में ज्ञानोदय और उदार सुधारवादी आधुनिकीकरण के युग की शुरुआत की। एक्चुअल में ये वेस्टर्न वेस्टर्न की जो पढ़ाई थी, स्टडी थी, उनको बहुत ज्यादा फॉलो करते थे और वो चाहते थे कि जो पश्चिमी सभ्यता है उसमें कुछ अच्छी चीजें हैं वो भारत के हिंदू समाज के अंदर वो लेकर आए। तो यहाँ पर इनको एक तरीके से आ, अपने जन्म ये 9 साल के, देखिए ये 9 साल में ही थे, 9 साल 16 साल इस एज में ये बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा विद्वान थे। इनको इतनी ज्यादा भाषाओं का यहाँ पर ज्ञान था और यहाँ पर इन्होंने अपने भाई की पत्नी को एक तरीके से सती होते देखा था उस वक्त इनके ऊपर बहुत ज्यादा प्रभाव पड़ा था और उन्होंने फैसला किया था कि भाई ये सती प्रथा को बंद करवा के रहेंगे, ये एक ऐसी कुप्रति है जो यहाँ पर चलनी ही नहीं चाहिए। आप सोच कर देखिए, कोई महिला, देखिए एक तरीके से ये अगर आप हमारे समाज में हिंदू समाज को अगर आप देखते हैं तो हिंदू समाज में बहुत सारी चीजें एक अच्छे तौर पे शुरू की गई थी, लेकिन धीरे धीरे उनका बहुत ज्यादा गलत यूज होने लगा। ऐसी सती प्रथा थी उसके अंदर। तो यहाँ पर सती प्रथा को इन्होंने बंद कराने के लिए बहुत प्रयत्न किए। पर सती प्रथा क्या, महिलाओं के जो विधवा थी महिलाएं, उनको वापस समाज में लाया जाए, उनकी वापस शादी कराई जाए। तो ये अपने पिता के विरोधी थे। ये इन्होंने घर छोड़ दिया था। घर छोड़ने के बाद पटना चले गए थे, वहां पर इन्होंने अपना जीवन स्टार्ट किया था, बहुत सारे ज्ञान इन्होंने लिया था। देखिए इनका जन्म हुआ था 22 मई 1772 को बंगाल के राधानगर में। एक रूढ़िवादी ब्राह्मण परिवार में हुआ था इनका जन्म। राजा राम मोहन राय की प्रारंभिक शिक्षा फारसी, देखिए फारसी, अरबी, इन भाषाओं में पटना में हुई थी। देखिए कितनी सारी, ये 16 साल की उम्र तक इन्होंने ये सारी चीजें सीख ली थी। पटना में हुई थी, जहां उन्होंने कुरान, सूफी रहस्यवादी कवियों की रचनाएं, प्लूटो एवं अरस्तु की पुस्तकों के अरबी संस्करण का अध्ययन किया था। अरबी, फारसी, संस्कृत, ये इंग्लिश, ये सारी चीजें इनको आती थी, ये सारी भाषाएं इनको पता थी। और फिर इन्होंने बनारस के संस्कृत भाषा, वेद और उपनिषद का भी अध्ययन किया था। 1803 से 1814 तक इन्होंने क्या किया, ईस्ट इंडिया कंपनी के वुडफोर्ड और डिपकी के अंतर्गत एक निजी दीवानी, एक रजिस्ट्रार के तौर पे इन्होंने काम किया था वहां पर। लेकिन ये तो भैया एक्टिविस्ट थे, ये इनको तो वो चीजें राज नहीं आने वाली थी, इनको दिखती थी समाज में कुरीतियां। तो यहाँ पर इन्होंने 1814 के बाद अपना इस्तीफा दिया और समाज सुधारक के तौर पे ये आ गए। 1814 में इन्होंने नौकरी में इस्तीफा दे दिया और जीवन को धार्मिक, सामाजिक और राजनीतिक सुधारों के प्रति समर्पित करने के लिए कोलकाता वापस चले आए। देखिए 1830 में, नवंबर 1830 में वे सती प्रथा संबंधित अधिनियम का प्रतिबंध लगाने के उत्पन्न संभावित अशांति का प्रतिकार करने के लिए इंग्लैंड चले गए थे। राजा राम मोहन राय दिल्ली के मुगल सम्राट अकबर द्वितीय की पेंशन से संबंधित शिकायतों हेतु इंग्लैंड गए। तभी अकबर द्वितीय द्वारा इन्हें राजा की उपाधि दी गई थी। राम मोहन राय इनका नाम था, राजा जो है उपाधि दी गई थी अकबर द्वितीय के द्वारा। अपने संबोधन में टैगोर ने राम राम मोहन राय को भारत के आधुनिक युग के उद्घाटनकर्ता के रूप में भारतीय इतिहास का एक चमत्कार चमकदार सितारा भी कहा था। अब देखिए विचारधारा की बात कर लेते हैं। राजा राम मोहन राय पश्चिमी आधुनिक विचारों से बहुत ज्यादा प्रभावित थे। यानी <coughs> सॉरी, ये क्या थे, क्रिश्चियनिटी का इनके ऊपर काफी ज्यादा प्रभाव था, ईसाई धर्म का, लेकिन इन्होंने कभी क्रिश्चियनिटी को अपनाया नहीं। कि देखिए ये मानते थे कि भाई हाँ, जो पश्चिमी आधुनिक विचारधारा है, इनका मानना था कि यहाँ पर बहुत सारी अच्छी चीजें हैं और वो सारी चीजें हिंदुइज्म में आए। ये बुद्धिवाद और आधुनिक विज्ञान दृष्टिकोण पर बहुत ज्यादा जोर देते थे। और राजा राम मोहन राय तत्कालिक समस्या उनके मूल निवास बंगाल के धार्मिक और सामाजिक पतन की थी।
उनका मानना था कि देखिए धार्मिक रूढ़िवादिता समाज की सामाजिक जीवन को बहुत ज्यादा क्षति यानी नुकसान पहुंचाती है और समाज में जो स्थिति है सुधार करने के बजाय लोगों को और ज्यादा परेशान करती है। यानी कि अगर ये रूढ़िवादी अगर यही सोच रही तो। राजा राम मोहन राय का मानना था कि सामाजिक और राजनीतिक आधुनिकीकरण धार्मिक सुधार की परिधि में ही शामिल है। और राजा राम मोहन राय का मानना था कि प्रत्येक पापी को अपने पापों का पश्चाताप करना चाहिए और उनको आत्म आत्मशुद्धि और पश्चाताप के माध्यम से ये सब किया जाना चाहिए, ना कि आप रिचुअल्स कर रहे हो या कि आप बलिदान दे रहे हो, किसी का सेक्रीफाइस कर रहे हो अनुष्ठानों के माध्यम से, वो सब चीजें नहीं, बल्कि पश्चाताप करके होगा आपका अगर आपने कोई पाप किया है तो। वह सभी मनुष्यों के सामाजिक समानता में विश्वास करते थे और जाति व्यवस्था में तो बहुत ज्यादा ये कट्टर विरोधी थे कि नम जाति उच्च जाति इसका ये तो मानते ही नहीं थे। अब यहां पर देखिए राजा राम मोहन राय इस्लामिक एक एकस्वरवाद यानी एक ईश्वर, उसमें उसके प्रति बहुत ज्यादा आकर्षित थे। उन्होंने कहा कि एक ईश्वरवाद भी वेदांत का मूल संदेश है। एक एकेश्वरवाद को वे हिंदू धर्म के बहुवेवाद और ईसाई धर्मवेद के प्रति एक सुधारात्मक कदम मानते थे। उनका मानना था कि देखिए ईश्वरवाद ने मानवता के लिए एक सार्वभौमिक मॉडल का समर्थन किया है। राजा राम मोहन राय का मानना था कि जब तक महिलाएं अशिक्षित रहेंगी, बाल विवाह होता रहेगा, सती प्रथा रहेगी, ये जैसी अमानवीय रूप तक तब तक ये मुक्त नहीं किया जाता तब तक हिंदू समाज प्रगति नहीं कर सकता। और ये उस वक्त उन्होंने आवाज उठाई, देखिए जहां पर लोगों को बोलने तक नहीं, नहीं दिया जाता था, वहां पर आप सोच के देखिए एक महिला जिसकी शादी हुई है और दो दिन बाद उसके पति की मृत्यु हो जाती है, तो उसके ऊपर अब तो कोई कोई है ही नहीं, कहते मेरा भी जीवन खत्म है। सती प्रथा का मतलब यानी कि चिता के ऊपर महिला को भी बैठाकर उसके पति की महिला को बिठा, उसकी पति की अर्थी के यानी कि जो चिता है उसके ऊपर बिठाकर महिला को भी वहां पर सती कर दिया जाता था, आग लगा दी जाती थी। तो सोचकर देखिए यहाँ पर ये रेडी हो या ना हो, इनकी सोच जाने ना जाने, इनको जीना हो क्या करना, तो भैया ये सोचे बिना ही माने इनकी इच्छा जाने बगैर ही इनको वहां पर सती कर देना, तो ये कितना ज्यादा दर्दनाक होगा। और उस कुरीति के प्रति इन्होंने बहुत ज्यादा लड़ाइयां लड़ी हैं और वहां पर इन्होंने इसको बंद कराने के लिए कानून भी लेकर आए हैं। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी इसके इन इन काम को बहुत ज्यादा समर्थित करती थी, इनको यानी सपोर्ट करती थी, और उन्होंने बहुत सारे कानून भी निकाले थे उस वक्त। तो उन्होंने सती प्रथा को हर मानवीय और सामाजिक भावना का उल्लंघन करने के रूप में एक जाति के नैतिक पतन के लक्षण के रूप में चित्रित किया था। इन्होंने कहा था कि जब तक ये सारी चीजें रहेंगी तब तक कभी भी प्रगति नहीं हो सकती। अब वहां पर धार्मिक सुधार के बारे में बात करते हैं। देखिए राजा राम मोहन राय का पहला प्रकाशन था तुफात तुहफात उल मुवाहिदीन, यानी देवताओं का एक उपहार। इस इस प्रकाशन में इन्होंने जो मूर्ति पूजा है इसका पूर्ण रूप से विरोध किया था। देखिए ये जो थे ये यहाँ पर ये एक ईश्वर को ही मानते थे और कहते थे कि मूर्ति पूजा नहीं होनी चाहिए। ये देखिए अपनी अपनी आपको इच्छा है कि आप मानते हैं नहीं मानते। इनका मानना था कि मूर्ति पूजा नहीं होना चाहिए और इस यहाँ पर इस प्रकाशन में इन्होंने मूर्ति पूजा का बिल्कुल खंडन कर दिया था। 1803 में इन्होंने ये सामने आए थे, मतलब कि इसका प्रकाशन किया था, जिसमें हिंदुओं के तर्कहीन धार्मिक विश्वासों और भ्रष्ट प्रथाओं को इन्होंने उजागर किया था। देखिए बहुत ज्यादा ये तर्क के साथ आते थे, मतलब इनके पास लॉजिक होते थे। कोई भी इनके सामने वाद विवाद करने आता था तो ये अपने तर्क से उनको चुप करा दिया करते थे। इतने विद्वान थे, इतनों ने इतनी शिक्षा ले रखी थी। अब बात करें वर्ष 1814 में इन्होंने मूर्ति पूजा, जातिगत कठोरता, निरर्थक अनुष्ठानों और अन्य सामाजिक बुराइयों का विरोध करने के लिए कलकत्ता में आत्मीय सभा का स्थापना की थी। उन्होंने ईसाई धर्म के कर्मकांड और इन्होंने देखिए एक ही धर्म नहीं, केवल कहीं सोचे कि हिंदू हिंदुइज्म के खिलाफ इन्होंने कुछ बोला हो, इन्होंने ईसाई धर्म के बावजूद इसके ईसाई धर्म का इनके ऊपर काफी ज्यादा प्रभाव था, लेकिन ये ईसाई धर्म के खिलाफ उसकी आलोचना करने से भी पीछा नहीं रहे। इन्होंने कहा कि देखिए ईसा मसीह को ईश्वर के अवतार के रूप में इन्होंने बिल्कुल खारिज कर दिया था। प्रिस्टेज ऑफ जीसस 1820 में उन्होंने न्यू टेस्टामेंट के नैतिक और दार्शनिक संदेश को अलग करने की कोशिश की, जो कि चमत्कारिक कहानियों के माध्यम से दिए गए थे। अब यहां पर समाज सुधार के तौर पे अगर हम बात करें, देखिए राजा राम मोहन राय सुधारवादी धार्मिक संघों की कल्पना सामाजिक और राजनीतिक परिवर्तन के उपकरणों के रूप में की। उन्होंने वर्ष 1815 में आत्मीय सभा, 1821 में कलकत्ता यूनि, यूनिटेरियन एसोसिएशन और 1828 में ब्रह्म सभा, ब्रह्म सभा बाद में चलकर brahmo samaj बन गया था। और यहाँ पर इसमें ये पूर्ण रूप से आइडियल मतलब कि मूर्ति पूजा का विरोध किया करते थे। मतलब देखिए ये कहते थे कि आपको मानना है मानना है, लेकिन इसका मेन मोटिव जो था ब्रह्म सभा का या brahmo samaj का यही था कि हम मूर्ति पूजा का विरोध करते हैं। उन्होंने जाति व्यवस्था, छुआछूत, अंधविश्वास और नशीली दवाओं के इस्तेमाल के विरोध अभियान चलाया था। वह महिलाओं की स्वतंत्रता और विशेष रूप से सती एवं विधवा पुनर्विवाह के उन्मूलन पर, यानी इनको खत्म किया जाए। विधवा जैसे वहां पर विधवाओं को कितनी एक गलत दृष्टि से देखा जाता था। ये कहते थे कि विधवा जो हो गई हैं उनका दोबारा से शादी उनकी कराई जाए, उनको समाज में फिर से वापस लाया जाए, उनको जीने का फिर से हक दिया जाए। इसके खिलाफ ये बहुत इन्होंने लड़ाइयां लड़ी। उन्होंने कहा था कि बाल विवाह, महिला अशिक्षा, विधवाओं की अपमानजनक स्थिति, इनका इन्होंने बहुत विरोध किया और महिलाओं के लिए विरासत और संपत्ति के अधिकार की मांग की। आज की डेट में भी जैसे काफी सारे कानून आए हुए हैं कि महिलाओं को भी संपत्ति का अधिकार है, अपने वसीयत में उनको मिलेगा। तो ये बहुत टाइम से देखिए कब से 1821, 1772 के अंदर इनका जन्म हुआ, वहां पर कैसे कानून होंगे, वहां पर कैसी सोच होगी, उस वक्त ये बोले कि भैया विरासत होनी चाहिए, संपत्ति मिलनी चाहिए, इनका अधिकार होना चाहिए महिलाओं को। अब शैक्षिक सुधार बात करते हैं। देखिए राजा राम मोहन राय ने देशवासियों के मध्य आधुनिक शिक्षा का प्रसार करने के लिए बहुत सारे प्रयास किए। उन्होंने 1817 के अंदर हिंदू कॉलेज खोलने के लिए डेविड हेयर के प्रयासों का समर्थन किया था।
जबकि राय ने अंग्रेजी स्कूल में मैकेनिक्स और वोल्टेयर के दर्शन को पढ़ाया जाता था। 1825 में इन्होंने वेदांत कॉलेज की स्थापना की थी, जहां भारतीय शिक्षण और पश्चिमी सामाजिक और भौतिक विज्ञान दोनों के पाठ्यक्रम को इन्होंने यहाँ पर पढ़ाया जाता था। आर्थिक और राजनीतिक राजनीतिक सुधार, नागरिक स्वतंत्रता। राजा राम मोहन राय ब्रिटिश प्रणाली की संवैधानिक सरकार संवैधानिक सरकार द्वारा लोगों को दी गई नागरिक स्वतंत्रता के अत्यंत प्रभावित थे। इन्होंने उनकी प्रशंसा भी करते थे। यह सरकार की उस प्रणाली का लाभ भारतीय लोगों तक पहुंचाना चाहते थे। अब देखिए प्रेस की स्वतंत्रता, लेखन और अन्य गतिविधियों के माध्यम से उन्होंने भारत में स्वतंत्र प्रेस के लिए आंदोलन का समर्थन किया था। जब वर्ष अठारह सौ उन्नीस में लॉर्ड हेस्टिंग द्वारा प्रेस सेंसरशिप में ढील दी गई थी तो राजा राम मोहन राय ने तीन पत्रिकाओं, ब्राह्मणवाद पत्रिका 1821, बंगाली साप्ताहिक संवाद कौमुदी वर्ष 1821 में और फारसी साप्ताहिक मिरात उल अखबार का प्रशासन किया था। कराधान सुधार, इन्होंने कहा था कि राजा राम मोहन राय ने बंगाली जमींदारों की जो दमनकारी प्रथाएं हैं उनकी काफी इनको क्रिटिसाइज किया गया था, इन्हों, इन्होंने किया था। और इन्होंने कहा था एक मिनिमम एक टैक्स वहां पर इन्होंने, इन्होंने मांग की थी कि एक मिनिमम टैक्स होना चाहिए। और उन्होंने कहा था कि जो टैक्स फ्री जो लैंड है उनके ऊपर जो टैक्स लगा रहे हैं उनको हटाइए। और उन्होंने विदेशों में भारतीय सामानों के निर्यात के शुल्क को कमी, निर्यात शुल्क में कमी और ईस्ट इंडिया कंपनी के व्यापारिक अधिकारों को समाप्त करने का आह्वान किया था। प्रशासनिक सुधार में उन्होंने बेहतर सेवाओं में भारतीयकरण और न्यायपालिका की कार्यपालिका को अलग करने की मांग की थी। इन्होंने भारतीय एवं यूरोपीय लोगों के बीच में समानता की मांग की थी, क्योंकि उस वक्त भारत और लोग, आपको पता ही है, यूरोपीय लोगों के बीच में जैसे भेदभाव चलता था, गोरे लोगों को ऊपर माना जाता था, भारतीय लोगों को एक तरीके से नीचा माना जाता था। तो इन्होंने कहा था कि भैया सब में समानता होनी चाहिए। तो यहाँ पर एक बहुत बड़े सोशल रिफॉर्मर के रूप में ये सामने आए थे। और ये उम्मीद करता हूँ कि सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। और पीडीएफ के लिए फिर से बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो वीडियो पसंद आई है तो बेशक इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और कुछ ज़्यादा ही पसंद आए तो शेयर कर सकते हैं वीडियो को भी एज वेल एज चैनल को भी। Thank you for watching this video.